द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल एक एक है। तो आइए हम इसका हल लेते हैं। हमें यहां पर दिया हुआ है कि माना द्विघात बहुपद, माना द्विघात बहुपद ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी है, ये हमने ले लिया। अब हमें क्या दिया हुआ है, शून्यकों का योग, शून्यकों का योग कितना होता है, शून्यकों का योग ऋण बी बटे ए, ऋण बी बटे ए का मान हमें कितना दिया हुआ है, एक, इसके बटे में कुछ नहीं है तो हम लिख देंगे एक। फिर शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल यह भी हमें कितना दिया हुआ है, ये होता है सी बटे ए, और ये हमें वास्तव में कितना दिया हुआ है, एक, इसके बटे कुछ नहीं है तो एक। अब हमें यहां देखना है केवल हर के एक एक को बस समान कर देना है, दोनों में समान संख्या आ जाए तब हम तुलना कर सकते हैं। नीचे लिख देंगे तुलना करने पर, जैसे ही हम हर समान करते हैं और तुलना करते हैं तो a वास्तव में किसके बराबर है, एक के बराबर है। ऋण b वास्तव में किसके बराबर है, एक के। जब ऋण का भी पक्षांतर कर देंगे तो b किसके बराबर है, ऋण एक के बराबर है। और c किसके बराबर है, c यहां पर देखिए c भी एक के बराबर है। तो बहुपद क्या होगा, जो हमने बहुपद माना है ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी, यहाँ पर हम ए बी सी के मान रख देंगे। ए बी सी के मान क्या हैं, ए का मान एक है तो एक एक्स वर्ग, बी का मान ऋण एक है तो ऋण एक एक्स धन सी का मान एक है तो एक। इस तरह से हम सीधे सीधे इसे लिख देंगे एक्स वर्ग ऋण एक्स धन एक, यह हमारा बहुपद प्राप्त हुआ। बहुपद x की घात दो ऋण तीन के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। तो हमें बहुपद के शून्यक ज्ञात करना है। क्या दिया हुआ है बहुपद, देखिए x वर्ग ऋण तीन, ये हमारा बहुपद है। हम इसे लिख सकते हैं x की घात दो ऋण करणी तीन की घात दो, करणी तीन की घात दो लिख सकते हैं। हम इसे सर्वसमिका का प्रयोग करके x ऋण करणी तीन और x धन करणी तीन के रूप में तोड़ सकते हैं। कौन सी सर्वसमिका के प्रयोग से, a वर्ग ऋण b वर्ग बराबर a ऋण b a धन b के प्रयोग से। इस सर्वसमिका का हमने प्रयोग किया और हमें ये प्राप्त हो गया। अब हम ले रहे हैं बहुपद के गुणनखंड। अब देखिए ये हमें गुणनखंड प्राप्त हो चुके हैं। जब जब x ऋण करणी तीन बराबर शून्य, अब हम शून्य ज्ञात कर रहे हैं, या तो इसे शून्य कर दें तो ये बहुपद शून्य हो जाएगा, या इसे सिद्ध कर दें तो ये बहुपद शून्य हो जाएगा। तो शून्य क्या होगा, जब x ऋण करणी तीन बराबर शून्य तो x बराबर करणी तीन, ये हमारा पहला शून्यक प्राप्त हुआ। तथा जब x धन करणी तीन बराबर शून्य तो हो जाएगा x बराबर ऋण करणी तीन, ये हमारा दूसरा शून्यक प्राप्त होगा। अधिकतम घात दो है इसलिए शून्यक भी दो प्राप्त होंगे। अब हमें यहाँ लेना है कि शून्यकों का योगफल, शून्यकों का योगफल जब हम करेंगे तो हमें कितना प्राप्त हुआ, करणी तीन और धन ऋण करणी तीन बराबर कितना प्राप्त हुआ, जीरो, जीरो प्राप्त हुआ। जबकि यहाँ पर हमें x वर्ग का गुणांक कितना दिया हुआ है, एक दिया हुआ है, और x का गुणांक कितना दिया हुआ है, शून्य दिया हुआ है। तो हम क्या इसे ऐसा लिख सकते हैं, क्या शून्य बटे एक लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि ऋण x का गुणांक बटे x वर्ग का गुणांक, यही हमें दिखाना है कि वास्तव में शून्यकों का योगफल ऋण x का गुणांक बटे x वर्ग के गुणांक के बराबर होता है। और शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल जब हम लेंगे तो देखिए क्या होने वाला है, करणी तीन गुणा ऋण करणी तीन जब हम करेंगे तो हमें यहाँ प्राप्त हो जाएगा करणी तीन और करणी तीन का गुणा तीन हुआ और ये वाला ऋण, तो ऋण और इसके बटे में कुछ नहीं है तो हम क्या लिख सकते हैं, एक। तो यहाँ पर देखिए ऋण तीन कौन है, ऋण तीन तो अचर पद है, तो अचर पद या अचर राशि बटे एक कौन है, एक्स वर्ग का गुणांक है, एक्स वर्ग का गुणांक। इस तरह से हमें शून्यकों का गुणनफल भी अचर पद बटे एक्स वर्ग के गुणांक के रूप में प्राप्त हुआ।